reservation आरक्षण का मुद्दा एक बार फिर से चर्चा में आ गया है और उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद हाईकोर्ट की जो लखनऊ खंडपीठ है, इसने जो फैसला दिया है, जो आदेश दिया है, उसके बाद पिछड़ा वर्ग reservation यानी कि आरक्षण की बात फिर से होने लगी है। तो इसकी पूरी कहानी क्या है उस पर हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं, एक ओवरव्यू ले लेते हैं। और ये पिछड़ा होते कौन है, OBC वर्ग होता कौन है। और अभी अगर हम लोग वर्तमान में देखें ना तो reservation की व्यवस्था इस तरह से है। आप देखेंगे कि OBC के लिए 27% आरक्षण की बात की गई है, लेकिन ये आप सभी को मालूम होगा कि राज्यों में अभी भी आप देखेंगे कि 27% आरक्षण OBC वर्ग को नहीं मिलता है। एसटी यानी कि अनुसूचित जनजाति के लिए 7.5% की व्यवस्था की गई है और अनुसूचित जाति के लिए 15% की बात की गई है और ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण की बात की गई है। ईडब्ल्यूएस कहने का मतलब है जो आर्थिक रूप से जो सामान्य वर्ग के व्यक्ति है ना, उन्हें 10% आरक्षण की बात हुई थी। और 2019 में 103 बार संविधान संशोधन हुआ था, उसके तहत ये व्यवस्था की गई थी और संविधान के आर्टिकल 15 में 6 और 16 में 6 जोड़ा गया था। उसके बाद आप देखिए कि अदालत में इसे चुनौती दी गई थी, लेकिन अदालत ने इसके पक्ष में फैसला सुनाया और इसे सही माना। अब ईडब्ल्यूएस को 10% आरक्षण मिलता रहेगा। लेकिन एक बात और याद रखिएगा, ये आर्थिक रूप से पिछड़ेपन के कारण मिल रहा है। जो S T, S C, OBC वर्ग को जो आरक्षण मिलता है ना, वो उनके आर्थिक रूप से पिछड़ेपन के कारण नहीं मिलता है, उन्हें सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ेपन के कारण आरक्षण मिलता है। ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ सुप्रीम कोर्ट की बात हुई तो आप सभी जानते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत है और संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत उसकी स्थापना की बात कही गई है। 28 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी और इसमें जो न्यायाधीश आप लोग देखते हैं उनके सेवानिवृत्ति की उम्र 65 साल रखी गई है। और एक बार आप लोग पहले OBC वर्ग को देख लीजिए कि अन्य पिछड़ा वर्ग आखिर है कौन। तो OBC मूल रूप से आरक्षण का हिस्सा नहीं रहा है, यानी कि मूल संविधान जब आप देखिए बना उस समय OBC वर्ग को आरक्षण की व्यवस्था की बात नहीं कही गई थी। इसमें आप देखेंगे कि संविधान इसे सपोर्ट तो करता था, लेकिन इसकी तत्कालिक आधिकारिक वजह मंडल आयोग है। मंडल आयोग के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, जो कि मोरारजी की देसाई की जनता पार्टी की सरकार ने उन्नीस सौ उन्यासी में स्थापित किया था। और इस आयोग के गठन के पीछे का आधार हम अनुच्छेद 340 में ढूंढ सकते हैं, जो कहता है कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग के हित में राष्ट्रपति द्वारा एक आयोग का गठन किया जा सकेगा। यानी कि आप देख रहे हैं पिछड़े वर्ग के लिए जो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए व्यक्ति हैं उनके लिए बात हो रही है।
और मंडल आयोग 1931 की जनगणना का सहारा लेते हुए एससी और एसटी को छोड़कर उन जातियों की पहचान की जो कि सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े थे। और ये संख्या आप देखेंगे 3743 थी और आज की आज लगभग आप देखेंगे 5000 जातियां उपजातियां जातियों में विस्तारित है। और आप देखते हैं कि OBC OBC यानी कि पिछड़ा वर्ग की जनगणना की भी बात होती रहती है कि इनकी संख्या का मालूम तो चलना चाहिए कितनी किस राज्य में निवास करती हैं, जनगणना तो होना चाहिए इनकी। हालांकि संविधान के अनुच्छेद 102वें संविधान संशोधन के माध्यम से OBC के लिए भी एससी एसटी के तहत अनुच्छेद 342 का के तहत एक परिभाषा दी गई जो कहता है कि राष्ट्रपति किसी राज्य या संघ क्षेत्र के संबंध में वह वह राज्य है वहां उसके राज्यपाल से परामर्श करने के बाद लोक अधिसूचना और सामाजिक एवं शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों को वर्गों को या उसके भाग या उसके समूह को विनिर्दिष्ट कर सकता है। कौन? राष्ट्रपति। और जिन्हें आप देखेंगे जिन्हें इस संविधान के प्रयोजन के लिए उस राज्य या संघ क्षेत्र के संबंध में अन्य पिछड़ी जाति समझा जाएगा। राष्ट्रपति के पास ये शक्ति है और संसद के पास ये अधिकार है कि विधि द्वारा सामाजिक एवं शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों को या उसके भाग को या उसके समूह को खंड एक के अधीन निकाली गई अधिसूचना में विनिर्दिष्ट OBC को सूची में सम्मिलित कर सकेगी या उसमें से आप वो वर्जित कर सकेगी। तो ये पूरी कहानी है आपकी पिछड़ा वर्ग की, ठीक है। और उसके आरक्षण की 27% की बात कही गई है। और वैसे आप लोगों को मालूम होगा कि आरक्षण एक बहुत बड़ा विवादित मुद्दा है और इसमें बोलने से पहले आप देखिए कि इसके आप लोगों को पॉजिटिव पॉइंट भी देखना चाहिए, नेगेटिव पॉइंट भी देखना चाहिए। और अगर आप लोग किसी सब किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तब तो मुझे लगता है कि बड़ा न्यूट्रल होकर आपको देखना चाहिए, क्योंकि इसके फायदे भी बहुत हैं, ये भी मानिए आप लोग। यूपी निकाय चुनाव में इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने OBC आरक्षण को रद्द करते हुए फौरन चुनाव कराने का आदेश दिया है। और कोर्ट ने सरकार की दलीलों को नहीं मानते हुए कहा है कि जब तक ट्रिपल टेस्ट ना हो तब तक OBC आरक्षण नहीं होगा। और अदालत के फैसला के बाद सूबे के निकाय चुनाव में अब OBC आरक्षण पर पेंच फंस गया है। और निकाय चुनाव में OBC आरक्षण का मामला यूपी में ही नहीं, महाराष्ट्र में इस तरह का रहा है, मध्य प्रदेश में रहा है, बिहार में रहा है और झारखंड को भी इसका सामना करना पड़ा है। और मुझे लगता है कि हमारे देश की जो भी सरकार है, राज्यों में भी जो भी सरकार हैं, जो हमारे नेता हैं, राजनेता हैं, उन्हें इस बात का मालूम रहता है कि हम आरक्षण की बात करेंगे लेकिन अंतिम फैसला अदालतों में होना है। इसीलिए आप देखते हैं कि कई राज्यों ने 77%, 79%, 75% आरक्षण कर दिया है। लेकिन इंदिरा साहनी केस में आपने देखा होगा कि 50% से अधिक आरक्षण की बात नहीं कही गई थी।
ठीक है, कि उससे 50% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन आप देखिए कि उसी को चुनौती दी जा रही है फिर से। ये पूरा मामला क्या है, तो यूपी नगर नगरीय निकायों का कार्यकाल 12 दिसंबर 2020 से 19 जनवरी 2023 के बीच समाप्त हो रहा है और सूबे में 760 नगरीय निकायों में चुनाव होना है। और आप सभी जानते हैं कि चुनाव जा उनका कार्यकाल खत्म होने के पहले चुनाव करवाना अनिवार्य रहता है और इसलिए राज्य सरकार ने सीटों के आरक्षण भी जारी कर दिया था। प्रदेश की नगर निगमों के मेयर, नगर पालिका परिषद और नगर पंचायतों के अध्यक्ष और पार्षदों के आरक्षण को लेकर हाईकोर्ट में याचिका दायर कर दी गई थी और इसमें कहा गया था कि सरकार से निकाय आरक्षण में पिछले के पिछड़ों के आरक्षण में ट्रिपल टेस्ट का फार्मूला लागू नहीं किया है। अभी आप लोग कहेंगे ट्रिपल टेस्ट फार्मूला क्या होता है, इसके बारे में भी आगे हम लोग देखते हैं। इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने नगर निकाय चुनाव की अधिसूचना जारी करने पर रोक लगा दी थी। कोर्ट ने कहा था कि प्रथम दृष्टया प्रतीत होता है कि राज्य सरकार ने OBC कोटे का आरक्षण तय करने में सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए ट्रिपल टेस्ट फॉर्मूला का अनुपालन नहीं किया है। और अगर सरकार करती तो आप देखते हैं कि काहे को इतना सब होता, काहे को आप देखिए कि इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ को ये निर्णय देना होता। तो सरकार ने भी अनदेखी अनदेखा किया है। सरकार ने कहा था कि स्थानीय निकाय चुनाव में मामले में 2017 में हुए अन्य पिछड़ा वर्ग के सर्वे को आरक्षण का आधार माना जाए, इसी सर्वे को OBC आरक्षण के लिए ट्रिपल टेस्ट माना जाए, लेकिन ऐसा नहीं माना गया। और योगी सरकार के तर्कों को कोर्ट ने नहीं माना और बिना OBC आरक्षण के तत्काल चुनाव कराने के निर्देश दिए हैं। यानी कि पिछड़ा वर्ग को आरक्षण ना मिले, वहां आप देखिए सभी सामान्य सीटें हों, जिसका मन हो वो चुनाव लड़े, इस यह बात कह दी गई है। अब आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट की राय करेंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और फिर हो सकता है कि चुनाव पर रोक लग जाए, या आप देखिए कि सामान्य वर्ग की सामान्य सभी सीटें करके उस पर चुनाव करवा दिया जाए जो OBC के लिए आरक्षित सीटें थी। अब ये आरक्षण का ट्रिपल टेस्ट क्या होता है इसे भी जान लीजिए आप लोग। तो सुप्रीम कोर्ट ने नगर निकाय चुनाव में OBC के आरक्षण को लेकर ट्रिपल टेस्ट का फॉर्मूला तय किया है। निकाय चुनाव में OBC आरक्षण निर्धारण करने से पहले एक आयोग का गठन किया जाएगा जो नगरीय निकायों में पिछड़ेपन की प्रकृति का आकलन करेगा और पिछड़ों के लिए सीटों के आरक्षण को प्रस्तावित करेगा। और इसके बाद दूसरे चरण में स्थानीय निकायों द्वारा OBC की संख्या का परीक्षण कराया जाएगा और तीसरे चरण में शासन के स्तर पर सत्यापन कराया जाएगा और इस फार्मूला के बाद ही निकाय चुनाव में OBC आरक्षण का तय किया जाएगा। और ये आसानी से हो सकता था, लेकिन आप देखिए सरकारों की मनमर्जी, वो जो चाहे वो कर सकती हैं। महाराष्ट्र में भी ऐसा ही पेंच फंसा था। महाराष्ट्र की बानवे नगर परिषदों और चार नगर पंचायतों के चुनाव कराने की घोषणा थी, लेकिन सर, राज्य सरकार ने OBC आरक्षण के लिए ट्रिपल टेस्ट का पालन नहीं किया था और इसके चलते हाईकोर्ट ने OBC आरक्षण को शहरी निकाय चुनाव से आरक्षण को रद्द कर सभी सीटों को सामान्य यानी कि जनरल घोषित कर दिया था, यानी कि अब कोई भी चुनाव यहां जाकर लड़ सकता है।
और इसके बाद राज्य सरकार ने OBC के लिए अध्यादेश लेकर आई थी और जिसे सुप्रीम कोर्ट ने नहीं माना था, और सर्वोच्च अदालत ने कहा था कि ट्रिपल टेस्ट का पालन किए बिना OBC आरक्षण के लिए अध्यादेश लाने के राज्य सरकार के फैसले को स्वीकार नहीं किया जा सकता है। तो बोल रहा हूं ना कि अगर आप देखिए ट्रिपल टेस्ट का ये पालन कर लेते तो आराम से आरक्षण भी मिल जाता और आप देखिए इतना सब बवाल भी ना होता। लेकिन फिर दिखावा कैसे होता है इतना। महाराष्ट्र में स्थानीय निकाय चुनाव में अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण का एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा भी बना था और उस समय की तत्कालीन उद्धव ठाकरे की अगुवाई वाली महाविकास अघाड़ी सरकार ने निकाय चुनाव में OBC आरक्षण दिलवाने के मद्देनजर पूर्व मुख्य सचिव जयंत कुमार भंटिया की भंटिया की अध्यक्षता में 11 मार्च 2022 को भांटिया कमीशन का गठन किया था। आयोग ने राज्य की मतदाता सूची को आधार बनाते हुए अनु अनुभवजन्य इंपीरियल डाटा तैयार किया था। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सत्ताईस परसेंट फीसदी आरक्षण देने की सिफारिश भी की थी। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भंटिया आयोग की सिफारिशों के आधार पर ही स्थानीय निकायों में OBC को आरक्षण देने का आदेश दिया था। और 2010 में एक निर्णय आया था सुप्रीम कोर्ट का, के कृष्णमूर्ति बनाम भारत संघ बाद 2010। इसमें क्या कहा गया था? सर्वोच्च न्यायालय के पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने अनुच्छेद 243 डी छह और अनुच्छेद 243 टी छह की व्याख्या की थी, जो कानून के अधिनियम द्वारा क्रमशः पंचायतों और नगर निकायों में पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण की अनुमति देते हैं। और इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी माना था कि राजनीतिक भागीदारी की बाधाएं शिक्षा और रोजगार तक पहुंच को सीमित करने के लिए करने वाली बाधाओं के समान नहीं है और समान अवसर देने हेतु आरक्षण को वांछनीय माना जाता है, जैसा कि उपयुक्त अनुच्छेद द्वारा अनिवार्य है, जो कि आरक्षण के लिए एक अलग संवैधानिक आधार प्रदान करता है, जबकि अनुच्छेद पंद्रह चार और अनुच्छेद सोलह चार के तहत शिक्षा और रोजगार में आरक्षण की परिकल्पना की गई है और मिलता भी है। और स्थानीय निकायों को आरक्षण की अनुमति है, किंतु सर्वोच्च न्यायालय ने घोषित किया है कि आरक्षण स्थानीय निकायों के संबंध में पिछड़ेपन के अनुभव जन्य डेटा के अधीन होगा, कि अगर वो पिछड़े हुए हैं, पिछड़ापन है उनका, तब आप दे सकते हैं उन्हें। और जो ट्रिपल टी की बात की है टेस्ट की, तो उसी को ध्यान में रखना होगा। स्थानीय सरकारों के बारे में बात करें तो स्थानीय स्वशासन ऐसे स्थानीय निकायों द्वारा स्थानीय मामले का प्रबंधन करते हैं जो स्थानीय लोगों द्वारा चुने जा गए हैं। और स्थानीय स्वशासन में ग्रामीण और शहरी दोनों निकाय शामिल हैं। यह सरकार का तीसरा स्तर आप लोगों को देखने को मिलता है। और स्थानीय सरकारें दो प्रकार की होती है, एक ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायतें और शहरी क्षेत्रों में आप देखेंगे नगर पालिकाएं होती हैं। और देखिए जो स्थानीय जो चुनाव होते हैं ना, ये चाहे आप देखिए स्थानीय पंचायतों के हो, नगर पालिकाओं के, नगर निगम के हों, इनके लिए हर राज्य में चुनाव आयोग होता है। उत्तर प्रदेश में आप जाएंगे तो उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग के बारे में आप लोग सुनते हैं, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग। और जो आपकी विधानसभा, विधान परिषद, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव होते हैं, इनके लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, भारतीय निर्वाचन आयोग है, जो एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा।
सुकुमार सेन हमारे पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे, तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। और इस तरह के टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और वैसे भी मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी के लिए याद होना चाहिए, ठीक है। अगर अभी अगर हम लोग बात करें तो ये व्यवस्था है। अब इसी आरक्षण को इतना एसटी को 7.5% दिया जा सकता है, एससी को 15%, OBC वर्ग को 27% और ईडब्ल्यूएस को 10%। अब आपके राज्य में मिल रहा है या नहीं मिल रहा है ये अलग बात है, अलग बहस का मुद्दा है, ठीक है। अपनी राय आप दे सकते हैं, जो भी आपकी राय हो।